थोड़ा मुस्कुरा लीजिये कहानियें। पर दो भाई थे, एक की उम्र आठ साल, दूसरे की दस साल। दोनों बड़े ही शरार्ती थे, उनकी शैतानियों से पूरा। महला तंग आया हुआ था, माता पिता रात दिं। इसी चिंता में ड्रबे रहते की आज पता नहीं वे दोनों। क्या करें। एक दिन गाव में एक साधु आया, लोगों का कहना। था की बड़े ही पहुँचे हुए महात्मा है, जिसको। आशिरवाद दे दें उसका कल्यान हो जाए। पड़ोसन ने बच्चों की मा को सलाह दी कि तुम अपने बच्चों को दोट इन साधु के पास ले जाओ। शायद उनके आशिरवान से उनकी बुध्धी कुछ ठीक हो जाए। मा को पड़ोसन की बात ठीक लगी। पड़ोसन ने यह भी कहा कि दोनों को एक साथ मत ले जाना नहीं तो क्या पता। दोनों मिलकर वहीं कुछ शरारत कर दे और साधु। नाराज हो जाए। अगले ही दिन मा छोटे बच्चे को लेकर साधु के पास। पहुची साधु ने बच्चे को अपने सामने बैठा लिया। और मा से बाहर जाकर इंतजार करने को कहा। साधु ने बच्चे से पूछा, बेटे तुम भगवान को जानते। ओ नत, बताओ भगवान कहा है। बच्चा कुछ नहीं बोला, बस मुहबाय साधु की अर। देखता रहा, साधु ने फिर अपना प्रक्न दोहराया, पर। बच्चा फिर भी कुछ नहीं बोला, अब साधु को कुछ। चिडसी आई, उसने थोड़ी नाराजगी प्रकट करते हुए। कहा, मैं क्या पूछ रहा हूँ, तुम्हें सुनाई नहीं देता। जवाब दो, भगवान कहा है। बच्चे ने कोई जवाब नहीं दिया, बस मुहबाय साधु की ओर हैरानी भरी नजरों से देखता रहा। अचानक जैसे बच्चे की चेतना लोटी, वह उठाओ। तेजी से बाहर की ओर भागा, साधु ने आवाज दीपर। वह रुका नहीं सीधा घर जाकर अपने कमरे में पलंग। के नीचे चुप गया, बड़ा भाई, जो घर पर ही था, ने उसे चुपते हुए देखा तो पूछा क्या हुआ। चुप, क्यों रहे हुँ। भया, तुम भी जल्दी से कहीं चुप जाओ, बच्चे ने घबराये हुए स्वर में कहा। पर हुआ क्या, बड़े भाई ने भी पलंग के नीचे घुसने की कोशिश करते हुए पूछा। अब की बार हम बहुत बड़ी मुसीबत में फस गये हैं। भगवान कहीं गुम हो गया है और लोग समझ रहे हैं। कि इसमें हमारा हाथ है। अगर आपको हमारी स्टोरी अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और लाइक एंड सब्सक्राइब और कॉमेंट में जरूर बताईए की कैसी लगी हमारा है।